कंपनी की बातचीत करेंगे जो कि एमएसएमई की लेंडिंग से जुड़ी है, एनबीएफसी कंपनी है और निवेशकों को बहुत ही ज़बरदस्त पैसे कमा के भी दिए हैं। बात कर रहे हैं हम UGRO Capital की। UGro Capital के मैनेजमेंट से हम बातचीत करेंगे और कारोबार और उसके भविष्य को जानने की हम कोशिश करेंगे। कंपनी के VC and MD Sachindra Nath ji हमारे साथ जुड़ गए हैं ET Now Swadesh पर। सचिंद्र जी, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सचिंद्र जी, सबसे पहले आप यही बताइए सर कि एमएसएमई सेक्टर का अभी काम कैसा चल रहा है, आपके लिए डिमांड कैसी आ रही है और आ, किस तरह की क्रेडिट ऑफटेक आपकी तरफ से हो रहा है?
देखिए, जैसा मैंने पहले भी कह रहा था कि हमारे देश में करीब 90 लाख करोड़ की क्रेडिट नीड है, ऋण की जो आवश्यकता है छोटे व्यापारियों की वो 90 लाख करोड़ है। उसका सिर्फ 20% अभी फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम से जाता है, बैंक, एनबीएफसी, अदर फार्मर। इसका मतलब है कि करीब 50 से 55 लाख करोड़ का जो क्रेडिट है वो तो इनफॉर्मल सेगमेंट से है। तो आप में क्रेडिट डिमांड की कोई कमी नहीं है। अगर आप चाहें तो 100% के दर से भी हमेशा ग्रो कर सकते हैं और इस क्रेडिट को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे जैसे स्मॉल बिजनेसेस और फॉर्मल होंगे, जैसे जैसे वो और जीएसटी को अडॉप्ट करेंगे, उनकी बैंकिंग और फॉर्मलाइज होगी, क्रेडिट जो है वो इनका बढ़ता ही रहेगा, ये ऐसा मेरा मानना है।
हम्म सचिंद्र जी, नौ सेक्टर्स में आप काम कर रहे हैं, तो बताइए डिमांड लोन के लिहाज से कहाँ ज़्यादा सबसे आ रही है? टिकट साइज जो लोन का है उसमें भी बढ़त देखने को मिली है, लेकिन वो कौन-कौन से स्पेसिफिक सेक्टर्स हैं जहाँ पर आपको लगता है कि लोन बढ़ी है और लोन के टिकट साइज भी बढ़े हैं?
जैसा आप जानते हैं, यूग्रो करीब 9 क्षेत्रों में और 9 सेक्टर में काम करता है। Health care, education, food processing, hospitality, light engineering, so on so forth, micro enterprises. इन सभी सेक्टर और सब सेक्टर में हम दो चीजें जरूर देख रहे हैं। एक कि जो ऋण लेने की क्षमता है वो बढ़ रही है और जो एग्जिस्टिंग एमएसएमई है उनके ऋण लेने का जो साइज है, एब्सोल्यूट लोन अमाउंट, वो भी बढ़ रहा है। ये ये दर्शाता है कि हमारे जो 9 फोकस सेक्टर और 100 से ज्यादा सब सेक्टर हैं, इसमें बिजनेस का जो रेजिलियंस है, उनकी जो क्षमता है और उनका जो आत्मविश्वास है वो बढ़ रहा है और वो बहुत एब्सोल्यूट क्रेडिट भी बढ़ रहा है और उनके ऋण लेने की जो टिकट साइज है वो भी बढ़ रही है। और मुझको लगता है ये जर्नी आगे चलती रहेगी आने वाले पूरे दशक में।
हम्म। सचिंद्र नाथ जी, जो भी आप ग्रोथ प्रोजेक्शन कर रहे हैं आगे के लिए, क्या उसमें आप आने वाले समय में उसको लेकर कुछ बड़ा जोखिम देख रहे हैं, कुछ रिस्क देख रहे हैं?
हमारा पूरा उद्देश्य डीएनबी के साथ ये हर छमाही पे इस रिपोर्ट पब्लिश करने का यही है कि आप मीडिया, बैंकिंग सिस्टम अब ये मानना शुरू करे कि एमएसएमई अच्छा है, एमएसएमई में सुधार जो है वो बिल्कुल स्थापित हो चुका है, इसलिए अब हम रिस्क के बजाय इनकी ग्रोथ की बात करना शुरू करें। अभी जो ये नैरेटिव है, जब भी हम बात करते हैं हमेशा लोग एमएसएमई में रिस्क की बात करते हैं। अब ये समय आ गया है कि आप एमएसएमई के ग्रोथ की बात करें, क्योंकि चाहे वो डीमॉन रहा हो या जीएसटी रहा हो या पैंडेमिक रहा हो, इसने हमारे छोटे बिजनेसेस को ये सिखा दिया है कि इन सब समस्याओं से उभर कर भी वो कैसे हमारे देश की इकोनॉमी में पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो मेरा ये आपसे एक व्यक्तिगत सजेशन है कि आप सब भी मीडिया में हमारे मित्र अब हमारे छोटे व्यापारी कैसे ग्रोथ कर सकते हैं उसके बारे में बात करें, न कि उनका उनसे एसोसिएटेड रिस्क क्या है।
बिल्कुल Sachindra Nath जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर करने के लिए और अपने कंपनी के बारे में, भविष्य के प्लान के बारे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।